उत्तर प्रिदेश की योगी सरकार ने विदेशी नागरीकों की पहचान करने का काम शुरू कर दिया है जिसमें अवेद रूप से रहे रहे विदेशी लोगों को चिनहित किया जाएगा जी हाँ आपको बता दे कि उत्तर प्रिदेश की प्रसाशन ने तै किया है कि अब वह विदेशी नागरीकों की पहचान के लिए अभियान चलाए जाएंगे सुत्रों के मताविक NCR की तर्च पर ही यहाँ पहचान का काम शुरू होगा जिसका मसौदा तयार कर लिया गया है मिली जानकारी के मताविक आज DGP मुख्याले सभी जिलों के कप्तान IG, DIG, ADG जोन को एक पत्र भेज कर घुसपैटियों की पहचान का काम शुरू करने का निर्देश जारी कर सकता है सुतरों के मताविक जो मसौदा तयार किया जा रहा है उसमें हर शहर में रेलवे स्टेशन, बस्टेंड या फिर सरकारी जमीनों पर बसने वाली नई बस्तियों की पहचान की जाएगी जहां बांगला देशी या दूसरे नागरिक अवेद रूप से बस गए है पुलिस प्रचाशन ऐसे लोगों की पहचान करेगा और उनके फिंगरप्रिंट्स की डैटा जुटाए जाएगे, साथ ही साथ उनके पास के दस्तावेजों को सत्यापित किया जाएगा योगी सरकार फरजी दस्ताविज बनाने में मदद करने वाले लोगों को पहचान करने में जुटी है खास कर बिचॉलियों और विभाग्य करमचारियों पर कड़ी कारवाई के निर्देश जारी किये जा सकते हैं जो अवेद रूप से आकर रहने वाले लोगों को दस्ताविज बनाने और दिलाने में मदद करते हैं नेशन वन ब्यूरो रिपोर्ट नेशन वन की खबरों की अपडेट के लिए आप अवारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, पसंदाई वीडियो को शेर करना न भूलें और ज्यादा जानकारी के लिए लोग इन करें www.nation1.tv पर अधिक जानकारी के लिए आप हमें Twitter, Facebook पर भी फॉलो कर सकते हैं तो खबरों की ज्यादा जानकारी के लिए बने रहें Nation1 के साथ